उत्तर प्रदेश के मुक्यमंत्री योगी आदितिनात सख्त प्रशासक है बात चाहे कानून विवस्ता की हो या फिर किसी और विभाग की वो नियम के पालन पर जोर देते है CM योगी उत्तर प्रदेश में हर विभाग में सुधार के लिए कदम उठा रहे हैं और इसी में एक है शिक्षा विभाग यूपी में शिक्षा विवस्ता को सुधारनी के लिए CM योगी ने फैसले लिए और शिक्षिकों के लिए डिजिटल अटेंडेंस लागू कर दिया यानि अब रजिस्टर में जाके अटेंडेंस नहीं बनाएंगे टीचर डिजिटल ही होगा ओनलाइन शिक्षक स्कूल समय पर पहुंचें और फिर बायोमेट्रिक अटेंडेंस लगाएं या फिर फेस रिकगनीशन अटेंडेंस लगाएं लेकिन इस फैसले पर पिछले कुछ दिनों से यूपी के शिक्षक प्रदर्शन कर रहे हैं सोशल मीडिया के जरिये भी ऐसा महल बनाया जा रहा है जैसे योगी सरकार ने शिक्षकों पर अत्याचार किया अकिलेश यादब से लेकर राहूल गांधी तक इस मामले को लेकर योगी सरकार को घेर रहे हैं आज आपको इस विवाद के बारे में विस्तार से बताऊंगा शिक्षकों के प्रदर्शन की वज़ा क्या है क्या शिक्षक डिजिटल अटेंडेंस का विरोध कर रहे है या फिर कोई कारण है उनका पक्ष क्या है शिक्षिकों के विरोध के बाद योगी सरकार अब करने क्या वाली है योगी सरकार के इस फैसले पर उत्तर परदेश के अबिभावग क्या कह रहे हैं आज सब कुछ आपको दिखाऊंगा वैसे तो शिक्षक और शिक्षकों के वो को विवाद से दूर ही रहना चाहिए और अगर शिक्षक विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं तो उनका कुछ तो पक्ष होगा और इसलिए वो पक्ष आपको जानना चाहिए दरसल ऑनलाइन अटेंडेंस के मुद्दे से शिक्षकों की पुरानी मांगे फिर सिर्फ चर्चा में आगे शिक्षकों की डिमांड आपको बताऊंगा लेकिन पहले शिक्षकों के विरोध की तस्वीर देखिए वारणसी में प्रात्मिक स्कूलों के शिक्षिकों ने उनलाइन अटेंडेंस के फैसले के विरोध में काली पट्टी बांग के विरोध प्रदर्शन के शिक्षक साफ कह रहे हैं कि वो उनलाइन अटेंडेंस के विरोध में नहीं है सरकार के इस फैसले से कोई दिक्कत नहीं है लेकिन online attendance की प्रक्रिया में थोड़ी राहत दी जाए साथी शिक्षिकों की जो पुरानी डिमांड है वो भी पूरी की एक बार शिक्षिकों को सुनिए फिर दिखाता हूं कि कैसे पूरे यूपी में शिक्षिक इस फैसले का विरोत करा है ये online attendance के पहले ही हम लोग ने डिमांड रखी थी कि हमें half CL भी दिया चाहे और EL दिया जैसे कि अन्य विभागों को मिलता रहा है पीच में अगर हमें कोई कैजवल्टी होती है तो हम अगर जाते तो अपसंट तो यह सारी चीजे विवहारिक दिक्कते हैं उसको दूर कर दिया जाए कोई दिक्कत नहीं है हमारे पास 14 C.L. है जिसमें पूरे साल हम लोगों अपने सारी चीज़ों को मेनेज करना है तो यह संबभब नहीं है यह किसी करमचारी के लिए संबभब नहीं है पॉने आठ से आठ के बीच में अटेंडनेस लगनी है तो वो पॉने आठ से आठ की बीच में आप चले गई नहीं वो जाम हो जाएगा या बैट जाएगा लगाया जाए लेकिन उसके साथ कुछ हमारी सरते हैं उनको मानते हुए जैसे कि 30 EL की हमारी मांग है जैसे किसी आपदा की इस्तिती में हम लोग अपनी EL ले सकें अपनी हाफडेस EL ले सकें तो ये सारी मांगों के साथ कुछ समय की छूट दी जाए जैसे एक आठ दिन किसी के साथ कोई समस्या हो जाए तो तुरंत अप्षेंट करने का ऑप्षेंट ना हूँ आप शिक्षक कह रहे हैं कि हमको ओं-लाइन अटेंडीन से दिक्कत नहीं है लेकिन जो दिक्कते आरहिए वह भी देखे गब करें हमको कह रहे हैं कि एटेंडेंस लगा और उसी वक्त जाम हो जा रहा है लेकिश्ंजेर्वaj ने योपि के प्रामरी शिक्षकों को एक प्रदर्शन किया जानपूर में भी शिक्षकों ने इस फैसले के विरोध में प्रदर्शन किया शिक्षक समय पर स्कूल आ रहे हैं और काली पट्टी बानकर बच्चों को पढ़ा रहे हैं इसके जरीए वो सरकार तक अपनी आवाज पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं इसी त तरह से मुरादबाद अयोद्या समेत कई जिलों में शिक्षक ट्रोटेस्ट करने हैं यूपी सरकार ने ऑनलाइन अट्रेंडेंस का जो नियम लागू किया है उसमें क्या कहा गया है पहले वो सुने प्राइमरी शिक्षकों को सुबा सात बज कर पैतालिस मिनट से आठ बज से साड़े तीन के बीच जब छुट्टी होगी तो फिर शिक्षकों को अटेंडेंस लगानी हो समय पर डिजिटल अटेंडेंस नहीं लगने पर शिक्षक को अनुपस्थित मान लिया जाएगा अब योगी सरकार को यह लगता कि भाई आप वहां रहकर अटेंडेंस आने वाले शिक्षकों पर लागू है यूपी में करीब 1,32,000 प्राइमरी स्कूल हैं जहां 6,09,000 शिक्षक पढ़ाते हैं इन सभी शिक्षकों को डिजिटल अटेंडेंडेंस लगाना अनिवार वे हैं योगी सरकार ने ये नियम 8 जुलाई से लागू कर दिया जिसके आमे प्रेरना तो वो खोली है और उसमें अटेंडेंस लगाई है प्रेरना एप खुलने में बहुत समय लेता है ये टीचर कह रहे हैं तब तक अटेंडेंस का समय निकल जाता है क्योंकि अटेंडेंस का समय ही 15 मिनिट है या थोड़ा पहले स्कूल है तो साथ पतालिस से आ नहीं है तब अटेंडेंस लगाना है तो टीचर कह रहा है कि कई बार नेटवर्क नहीं आता है वहाँ पे स्कूल के अंदर दिक्कत है तब क्या करें प्रेरना एप पर लोकेशन की दिक्कत भी आती है कईबार लोकेशन ट्रेस ही नहीं कर पाता अब मावान लीज़े आप समय से पहुचे लेकिन आप लगा रहे हैं आप में आपका लोकेशन ही नहीं ले रहा फिर क्या कीजेगा कई स्कूलों तक पहुचने के लिए ट्रांसपोर्ट की सुविधाई नहीं है कई स्कूलों में बिजली की दिक्कत है जहां डिजिटल अटेंडेंस लगाना मुश्किल होता है तो शिक्षक कह रहे हैं कि हम लगा देगे डिजिटल अटेंडेंडेंस लेकिन ये सब दिक्कत भी तो है और इसको आपको प्रैक्टिकली देखना होगा है यह समस्याइं अगर आप देखिएगा प्रैक्टिकली तो शिक्षक सही कह रहे हैं कि भाई कुछ दिक्कत ह तो वो प्रदर्शन कर रहे हैं, हंगामा कर रहे हैं कि आप मेरा दिक्कत आपके अप में है, आपके सिस्टम में और आप मेरा पैसा काट लीजएगा, इसलिए सरकार को भी डिजिटल अटेंडेंडेंस से जुड़ी इन समस्याओं को दूर करना चाहिए हाला कि डिजिटल अटेंडन्स है यूपी में चात्रों के माता-पिता काफे संतोष्ट है अभी भावकों का कहना है कि समय पर स्कूल पहुंचने और अटेंडन्स लगाने में शिक्षिकों को क्या परिशानी है सुनिया अभी भावकों का पक्ष फिर आपको बताऊंगा कि शिक्षिकों की और डिमांड क्या है अगर जब हम आते ही है इसकूल आते हैं तो हम जैसे हाजरी दे रहे हैं अगर नमने बाइमाट्र की जगा अगर ने फिर साजी दी तो उसमें मुझे नहीं लगता कि कहीं सो कोई दिख्यात आनी चाहिए नौकरी तो नौकरी है किसी विवाग की हो आपको करना ही पड़ेगी आप बहुत दिनों तक उससे भाग नहीं सकते चाहिए किसी विवाग के लोग हो तो इनको अपमे उच्छ अधिकारियों से वारता करनी चाहिए ना कि धर्णा प्रदसन करना चाहिए पर चेंदे तो अच्छी बात है उसमें लोग कहलेगा कौन नहीं जा रहा है उसमें लोग कहला है कि अरे पौचने हम लेट हो जाए ये जा हो जारे तो ये चीज़ें तो महीने में एक दो बार होंगी ना तीसो दिन तो होंगी नहीं यह तो सरकार करने हैं मुझत अच्छा है यह बहुत ही सराहनी के दम है हम यह समझते हैं कि अगर अज्छापक का अटेंडेंस अनलाइन अगर हो जाता है यानि जो पेरेंट्स हैं अभी बाबा के उनको लग रा ठीक है यूपी के प्राइमरी शिक्षक ये भी कह रहे हैं कि वो ऑनलाइन अटेंडेंस के विरोध में नहीं है वो अपनी डिमांड्स को लेकर प्रोटेस कर रहा है शिक्षकों की डिमांड क्या है वो भी सुनिए पहली डिमांड है कि शिक्षकों को साल में 30 EL यानि Emergency Leave दी जाए दूसरी डिमांड है कि एक साल में 15 Half CL यानि Casual Leave दी जाए तीसरी डिमांड है कि Cashless Medical सुविधा दी जाए चौती डिमांड पढ़ाने के अलावा किसी Un-Duty में न लगाया जाए पांचवी डिमांड है कि महिने में 4 दिन लेट होने पर एक दिन का वेतन काटा जाए छटरी डिमांड है कि डिजिटल अटेंडनेंस का नियम पहले अधिकारियों पर लागो किया जाए यूपी के प्राइमरी शिक्षक अपनी मांगों को लेकर प्रोटेस्ट कर रहे हैं और उनकी आवास सरकार तक भी पहुँच रही है लेकिन इस मामले पर राजनीती भी शुरू हो गई समाजवादी पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादब ने शिक्षकों के प्रोटेस्ट के समरतन में सोचल मीडिया पर पोस्ट किया और लिखा कि कोई शिक्षक देड़ से स्कूल नहीं पहुचना चाहता लेकिन कहीं सारवजनिक परिवाहन देड़ से चलना इसका कारण बनता है कहीं रेल का बंद फाटक और कहीं घर से स्कूल के बीच की पचासो किलोमेटर की दूरी ना दूरस्त इलाकों में किराये पर घर उपलब्द होते हैं बिना विवारिक समस्याओं का समधान किये बिना डिजिटल अटेंड़न्स बिना मतलब उसको हटाए उसको सौल्व किये डिजिटल अटेंड़न्स संभव नहीये समाजवादी पार्टी का कहना है कि अगर डिजिटल अटेंडेंस लगानी है तो इसे मंत्रियों पर लागू करें अगर अधिकारियों पर भी लागू करें अखिलेश यादव के साथ साथ राहूल गांदी ने भी डिजिटल अटेंडेंस का विरोध किया है राहूल गांधी कह रहे हैं कि सरकार को शिक्षिकों की पुरानी मांगों को सुनना चाहिए ओनलाइन अटेंडेंस से जुड़ी आशंकाओं को दूर किया जाना चाहिए शिक्षिकों पर ओनलाइन अटेंडेंस थोपना सही नहीं डिजिटल अटेंडेंस के जरीए सीम योगी यूपी की शिक्षा विवस्ता में नया बदलाव करने की कोशिश कर रहे शिक्षिकों के विरोध के बाद अब सीम योगी ने भी अधिकारियों को नया निर्देश दिया है जिससे ये विवाद सुलजने का संकेत मिल रहे सीम योगी ने कहा है कि वरिष्ट अधिकारी फील्ड में उतरें और शिक्षक संगठनों से बात करें शिक्षकों पर सकती बरतने से पहले सभी को डिजिटल अटेंडेंस पर राजी करने की कोशिश करें शिक्षकों से बात करके डिजिटल अटेंडेंस के सिस्टम को सरल बनाया जाएगा शिक्षक विवाद के अधिकारी सुबा साड़े साथ से साड़े दस बजे तक स्कूलों में जाएंगे शिक्षिकों से बात करके digital attendance पर समस्याइं सुनेंगे और उसे दूर करें अब यही CM योगी की पहचान है कि वो समस्याओं को निप्टाने में विश्वास रखते हैं खत्म करने में विश्वास रखते हैं बात यह है कि वो शिक्षकों का पक्ष देख रहे हैं और अधिकारियों से कहने कि जाओ नो बाई जमीन पर देखो उनको क्या दिक्कत उनसे बात करो तभी ना सल्यूशन मिलेगा तो अधिकारियों को भी कई बार समझना चाहिए क्या है सीम योगी अच्छी चीज सोच रहे हैं शिक्षक व्यवस्ता सुधरे शिक्षक अच्छा पढ़ाना चाह रहे हैं उनको दिक्कत आ रही है एप की और दूसरी चीज़ों की अधिकारी बीच में बस हमने लागू कर दि देखनी चाहिए कर्मचारियों की समस्सायन देखनी चाहिए